Question number twenty five, function given है हमारे पास, थोड़ा इसको ऐसे लिख लो ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। एक्स जब भी, भी लेस देन जीरो होगा, x not equal to zero है, इसका मतलब क्या है, एक्स लेस देन जीरो हो सकता है, एक्स ग्रेटर देन जीरो भी हो सकता है। तो एक्स लेस देन जीरो पे क्या होगा हमारे पास, यही फंक्शन आएगा sine x minus cos x. फिर हम x is equal to zero लिख देते हैं, उस पर क्या है फंक्शन की वैल्यू माइनस वन, और एक्स ग्रेटर देन जीरो उस पर क्या आएगा हमारे पास sine x minus cos x. एक ही बात है ये, है ना, क्योंकि हमें गिवन है x not equal to zero, तो एक्स की value greater than equal to zero भी हो सकती है और less than equal to zero भी हो सकती है। तो हमने इसको यहाँ पे उतार दिया और इसको हमने यहाँ पे भी उतार दिया। तो अब सॉल्व करते हैं इसे। एफ ऑफ ए निकाल लो। हम पॉइंट किस पॉइंट पे चेक कर रहे हैं, at point x is equal to zero पर चेक कर रहे हैं। तो एफ ऑफ ए, तो एफ ऑफ जीरो निकालना है हमें। एक्स की वैल्यू, फंक्शन की वैल्यू जीरो पे क्या आ रही है, फंक्शन की वैल्यू जीरो पे एक्स इज इक्वल टू जीरो पे हमारे पास माइनस वन आ रही है, तो माइनस वन आ जाएगा यहाँ पे। फिर हम लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं, तो limit x tends to a minus h, a हमारा जीरो है ना, तो zero minus h f of x, जिस एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है हमारे पास, sine x minus cos x. Solve कर लो इसे, जहाँ पे भी एक्स हो वहाँ पे जीरो माइनस एच पुट कर दो, तो limit h tends to zero sine zero minus h minus cos zero minus h. तो क्या वैल्यू आएगी हमारे पास, हमारे पास आ जाएगा limit h tends to zero sine minus h minus cos minus h. अब एक इंपॉर्टेंट बात जो आपको जानना जरूरी है वो कुछ ऐसी है कि ना, देखो ये हम इवन फंक्शन ऑड फंक्शन के बारे में चैप्टर टू में पढ़ा होगा आपने कि देखो साइन माइनस एक्स हमारा माइनस साइन एक्स के इक्वल होता है और कॉस माइनस एक्स हमारा कॉस एक्स के इक्वल होता है। इसको नोट कर लो क्योंकि हमारा कॉस इवन फंक्शन होता है और साइन ऑड फंक्शन होता है। अब जानते होगे, अगर भूल गए हो तो एक बार इसको देख लेना अच्छे से, ठीक है, इवन एंड ऑड फंक्शन क्या होते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि साइन माइनस एच है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, माइनस साइन एच एक्स लिख सकता हूँ इसके हेल्प से। तो limit h tends to zero minus sine h और माइनस कॉस एच है ना, क्योंकि हमें पता है कि कॉस माइनस एक्स हमारा कॉस एक्स के इक्वल होता है। अब देखो एच पुट कर दो, जीरो है तो जीरो पुट कर दो, साइन जीरो हमारा जीरो जाएगा और कॉस जीरो हमारा क्या होगा, वन होता है, तो माइनस का वन आ जाएगा हमारे पास, क्योंकि माइनस साइन भी है तो माइनस वन आ गया हमारे पास, ठीक है। अब निकालो राइट हैंड लिमिट, तो ये लेफ्ट हैंड लिमिट आ गया। अब राइट हैंड लिमिट निकालो तो limit x tends to zero plus h f of x जिसकी वैल्यू है sine x minus cos x तो क्या वैल्यू आएगी हमारे पास, सॉल्व करो, जहाँ पे एक्स हो वहाँ पे जीरो प्लस एच पुट कर दो, मतलब एच पुट कर दो, limit h tends to zero sine h minus cos h, sine zero की वैल्यू जीरो होती है, कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, तो माइनस का वन ही आ जाएगा हमारे पास, है ना। तो क्या ये तीनों वैल्यू इक्वल आ रही हैं? बिल्कुल इक्वल आ रही हैं। This implies f of zero is equal to L H L equal to R H L. This implies कि हमारा जो एफ ऑफ एक्स है is continuous at x is equal to zero पे, ठीक है। अब बात आती है कि जीरो पे कंटिन्यूअस तो है, ओके ओके ओके, लेकिन क्या और पॉइंट्स पे भी कंटिन्यूअस होंगे? जब एक्स की वैल्यू लेस देन जीरो होगा तब कंटिन्यूअस होगा, या एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगा तब कंटिन्यूअस होगा? तभी भी कंटिन्यूअस ही होगा। क्यों होगा? रीजन आप आराम से लिख सकते हो, क्योंकि हमारा, क्योंकि हम, हम जानते हैं, और हम जानते क्यों हैं, क्योंकि साइन एक्स जो है हमारा कंटिन्यूअस फंक्शन है, कॉस एक्स हमारा कंटिन्यूअस फंक्शन है, ठीक है। तो लेट कर लो, लेट ये तरीका बता रहा हूँ, अच्छा तरीका लिखने का, लेट कर लो, लेट कर लो g of x is equal to sine x and h of x is equal to cos x, ठीक। और हम जानते हैं वी नो डैट, जगह कम हो गई वहाँ पे, ठीक है, we know that subtraction of, ये लिख दो, we know that g of x minus h of x is continuous function because subtraction of two continuous function is continuous by property, ठीक है। प्रॉपर्टी की हेल्प से बता रहा हूँ क्योंकि साइन एक्स हमारा कंटिन्यूस होता है, कॉस एक्स कंटिन्यूस होता है, तो इनका सब्ट्रैक्शन भी कंटिन्यूस ही होगा। तो लेफ्ट हैंड लिमिट जो हमारे नहीं, जो हमारे एक्स लेस देन जीरो पे वैल्यू आएगी हमारे पास sine x minus cos x की, ये भी कंटिन्यूस होगा, और एक्स ग्रेटर देन जीरो पे भी कंटिन्यूस होगा, है ना। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। तो यह हो गया हमारा आंसर कंप्लीट। अब आगे बढ़ते हैं, ओके।